अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में हम आपको नए और सैड ड्रामास के बारे में बताएंगे जिनकी स्टोरीज आपको यकीनन दुखी होने पर मजबूर कर देगी। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ड्रामा सीरियल गुड्डू। नए किरदार गुड्डू के इर्द गिर्द घूमती इस कहानी में घर का नासाज कर माहौल जब मासूम जहन पर असरअंदाज होगा तो घर की चार दीवारी में सितम करने वालों से गुड्डू फरार हो जाएगा। अपना साहिबान छोड़कर सड़कों पर रुलते मासूम गुड्डू के जज्बात ने प्रमोशन से ही नाजरीन को अश्कबार कर दिया है। ड्रामा सीरियल गुड्डू में मरकजी किरदारों इबाद और नायाब की तलाक शक की बुनियाद पे होती है और तलाक के बाद गुड्डू, नायाब और इबाद ज़हनी तौर पर बीमार होते जा रहे हैं। शक ऐसा बीज है जिसके साथ तबाही की फसल ही परवान चढ़ती है। ये वो मछली है जो जिंदगी के सारे तालाब को गंदा कर देती है। शक से इबाद और नायाब का घर खराब हुआ। इबाद की छोटी बहन सिदरा का घर भी इसी तरफ जा रहा है। ड्रामा सीरियल जख्म। जख्म एक उदासी सी तारी कर देने वाली जियो की ड्रामा सीरियल है। हसद, लालच और तकब्बुर जैसी मुआशरती बदनुमाई का अहाता करती रिदा बिलाल की तहरीर करदा इस कहानी में एक खुदसर बिजनेस टाइकॉन एक मासूम लड़की के ख्वाबों के गिर्द बेबसी का जाल बिछा रहा है। अदाकारा सहर खान अब आगा अली और असफर रहमान के साथ दिखाई देंगी। तीनों की ये जोड़ी देखने के लिए रेडी रहिए। सहर खान ने अभी तक साइड रोल्स ही किए, हीरोइन के किरदार में कम कम ही नजर आई है, लेकिन उन्होंने अभी तक जो भी किरदार अदा किए हैं वो यकीनन किसी भी कहानी को आगे लेकर चलने वाले ही थे। इसी तरह से असफर रहमान वो अदाकार हैं जिनकी अदाकारी के बहुत सारे दीवाने मौजूद हैं। ड्रामा सीरियल चौराहा। चौराहा एक सैड स्टोरी है। कास्ट में आयशा गुल, अरीशा राजी, आयशा मिर्जा, बहरोज सब्जवारी, बुशरा अंसारी, ओमी भट्ट, सबा हमीद और शब्बीर शान के नाम काबिल जिक्र हैं। ड्रामे की कहानी एरिशन इदरीस मसीह ने लिखी है, जबकि अब्दुल्ला कादवानी और असद कुरैशी प्रोड्यूसर और डायरेक्टर एहसन तालिश हैं। ड्रामे की कहानी एक लड़की जोया के गिर्द घूमती है जिसका किरदार मदीहा इमाम ने अदा किया है। ये एक ऐसी लड़की के बारे में है जो अपनी माँ और खाला के साथ पली बढ़ी और दुनिया के मजालिम से बेखबर थी। शायकीन को ड्रामे का नामुकम्मल और अफसोसनाक अंजाम पसंद नहीं आया। उनका ख्याल था कि जोया को जुनैद को माफ कर देना चाहिए था और वो मिल सकते थे। बहुत से मद्दाहों का ख्याल था कि इख्तिताम बेहतर हो सकता था क्योंकि वो खुशकुन इख्तिताम का इंतजार कर रहे थे, क्योंकि जुनैद ने अपने किए पर तौबा कर ली। ड्रामा सीरियल मेरे हमनशी।
मेरे हमनशी देखने के बाद यकीनन आप भी खजिस्ता के लिए उदास होंगे। सीरियल में मेरे हमनशी ख्वाहिश, ख्वाब, उम्मीद और इख्तिदार के गिर्द घूमती मशहूर कुन दास्तान है, जिसे मिसबा अली सैयद ने अपने कलम से तहरीर किया है और इस सीरियल के लिए अली फैजान ने हिदायत दी है। इस ड्रामे के मरकजी किरदारों में एहसन खान, हिबा बुखारी, शहजाद शेख, सैयद जिब्रान, हारिस वहीद, मोमल खालिद, फरहान अली आगा, रेहान शेख, मोमिना इकबाल, मेहरबानो, मुनज़्ज़ा आरिफ और सीमी पाशा शामिल हैं। मेरे हमनशी की कहानी पाकिस्तान के पहाड़ी इलाकों से आने वाली एक कदामत पसंद और रिवायती खानदान की लड़की खजिस्ता के गिर्द घूमती है, जिसे जुनून की हद तक डॉक्टर बनने का शौक है। इस ड्रामे का मरकजी किरदार हिबा बुखारी ने निभाया है। ड्रामा सीरियल वहशी। वहशी ड्रामे की कहानी बहुत ही सैड है और जब दर्द बांटने वाला कोई ना हो तो वही होता है जो मुजीब के साथ हुआ। वो डिप्रेशन में मुब्तला होकर दिल का दौरा पड़ने से इस दुनिया को कुछ कहे बिना छोड़ गए। चूंकि वो समाजी मर्द है, इसलिए उसको अपना वारिस चाहिए था जो मिल ना सका। उसके घर बेटे पैदा ना हो सके और वो अपनी दूसरी बेटी को मनहूस समझता और कहता रहा। उसी ज़हनी दबाव में वो उस छोटी सी बच्ची को मारता भी था, जिसकी वजह से बेटी को भी बाप से नफरत हो गई और वो बदमिजाज और जिद्दी लड़की बनती जा रही है। ड्रामा सीरियल बख्तावर। बख्तावर में बख्तूर की जद्दोजहद देखकर आप सैड हो जाएंगे। बख्तावर कहानी का मरकजी किरदार है जो पढ़ लिख कर कुछ बनना चाहती है, लेकिन उसका बाप जुआ खेलता है जिसमें वो घर का सब कुछ हार जाता है, यहाँ तक कि अपनी एक और बेटी भी जुए में हार आता है। अचानक उसके लिए सुर्ख जोड़ा लाता है और कहता है कि वो तैयार हो जाए। वालिद उसका निकाह एक बूढ़े मर्द के साथ तय कराता है और जबरदस्ती उसे घर से ले जाकर निकाह कर देता है और उसके बाद कभी घर वापस नहीं आता। बेटा बिस्तर मर्ग पर ही मंजिल आखिरत को रुखसत हो जाता है। बख्तावर के मामू उसके घर का खर्चा चलाते हैं, लेकिन उसके बदले में वो चाहते हैं कि बख्तावर की शादी अपने नीम ज़हनी मरीज इकलौते बेटे से कर दें। यूं उनकी जमीनों को संभालने वाला भी कोई हो जाएगा, लेकिन बख्तावर इनकार कर देती है। एक सहेली की शादी पर उसका भाई अहद बख्तावर को देखकर अपनी बहन से बख्तावर से शादी की ख्वाहिश का इजहार करता है, लेकिन वो उसे भी इनकार कर देती है। इस ड्रामे में भी बख्तावर की जिंदगी फैसलों के चंद सुतूनों पर खड़ी है। उसे पढ़ना है, कुछ बनना है, अपनी बहन की तरह बेबसी से किसी के लिए कुर्बान नहीं हो जाना, अपनी माँ की तरह एक लाचार औरत नहीं बनना, अपने और अपनों के लिए कुछ करना है। ये मुश्किल नहीं, बहुत मुश्किल फैसला था और इससे भी मुश्किल इस पर अमल करना था। वो अपनी सहेली के भाई आहद की मदद से रात की तारीखी में अपनी माँ को लेकर कस्बा छोड़कर कराची चली जाती है। कराची में उसकी वालदा की कज़न के घर चंद दिन रहने से उसकी नीयत भी खुलकर सामने आ जाती है। उसके खालू बख्तावर के मामू से बड़ी रकम के अवज उसे और उसकी माँ को उनके हवाले करने का मंसूबा बना रहे होते हैं, मगर बख्तावर ये सब सुन लेती है और वहां से भी एक बार फिर भागना पड़ता है।
ड्रामा सीरियल नेहर। नेहर जहेज के मौजू पर एक उदास कर देने वाली कहानी है। ड्रामे में एक बात बार बार सुनाई देती है, तुम्हारे वालिद बहुत सख्त थे। ये एक नस्ल का अलमिया है जिसने एक जनरेशन गैप को जन्म दिया है। इसीलिए नरम मिजाजी को हर रिश्ते, हर ताल्लुक में फौकियत दी गई है। नरम मिजाजी बहुत से मसाइल का कुदरती हल है। सख्ती अपने किए फैसलों से ना टलना, जबान दे देना और इस पर ढटाई से ये जानते हुए भी कि गलती हो सकती है कायम रहना या रस्म रिवाज को फांसी पे लटके रहना। सख्ती के ज़मरे में आने वाला हर फाल वक्त गुजरने के साथ आप पे सख्त आजमाइश लाता है। ड्रामे का काम सिर्फ स्क्रीन पे तस्वीर का तीसरा रुख बताना है। दो रुख आपके सामने मौजूद होते ही हैं। आपने या हमने कौन सा जाविया देखना है ये हमारी बसीरत और बसारत की वसात पे है। ड्रामा तो अपने पहले सीन में ही खत्म हो गया था, बाकी तो तशरीह है कि बेटी की लाश वालदैन तक पहुंचती कैसे है। इस ड्रामे की सबसे अच्छी बात दो बहनों का एतमाद में फर्क। एक निकम्मे शौहर की वजह से जॉब कर लेती है और घर खुद चलाने का जिम्मा उठा लेती है। दूसरी नामसाद हालात से लड़ते अपने जिस्म में मौजूद दूसरी जान समेत जान की बाजी हार जाती है, क्योंकि वो तो लड़का माफिया घराने में फंस चुकी है और वालदैन और समाज का दबाव उस पर बहुत ज्यादा है। ड्रामा सीरियल बादशाह बेगम। बादशाह बेगम एक सैड ड्रामा है। ज़ारा नूर अब्बास ने इस ड्रामे में बादशाह बेगम का मरकजी किरदार अदा किया है। बादशाह बेगम बनने वाली खवातीन में न सिर्फ हुक्मरानी और बादशाहत का नशा सर चढ़कर बोलता है, बल्कि ये नशा उनसे मुख्तलिफ इकसाम के मजालिम करवा कर इंसानियत को भी फरामोश करवा देता है। पुरानी बादशाह बेगम हाकिम बीबी जुल्म की एक ऐसी ही चलती फिरती तस्वीर दिखाई गई है, मगर ड्रामे में शहर में रहने वाली पढ़ी लिखी लड़की जिसका किरदार ज़ारा नूर अब्बास बखूबी निभा रही हैं, जब अपने आबाई इलाके में आकर बादशाह बेगम बनती हैं तो कुछ पुरानी रिवायात को बदलने की कोशिश करती हैं और ऐसा करने के लिए उन्हें किसी हद तक खुद भी उस रंग में ढलना पड़ता है। निज़ाम बदलने की कोशिश वो अकेली नहीं बल्कि अपने बाप शाह आलम की हिमायत और भाई के साथ मिलकर करने की ठानती है। ऑक्सफोर्ड से पढ़ा वो भाई जिसे ना चाहते हुए भी उसके वालिद गद्दी नवाज देते हैं। गद्दी के नशे ने चचा और तायाजाद भाइयों को क्या, एक ही बाप से दो सगे भाइयों को भी बदजन कर दिया। चचा जाद शाहजेब और तायाजाद के मनफी किरदार में यासिर हुसैन है। यासिर हुसैन के हुलिये से उनके हाथों में लिखी जाने वाली जुल्म की दास्तानें उनके किरदार को एक मुकम्मल मनफी किरदार बनाती हैं, जबकि यासिर की अदाकारी भी इस बात की गवाह है कि ये किरदार यासिर से बेहतर और कोई नहीं निभा सकता। ड्रामा सीरियल दोबारा। दोबारा ओवरऑल देखा जाए तो ये एक उदास ड्रामा है। ड्रामे में अदाकार बिलाल अब्बास ने माहिर और अदाकारा हदीका कियानी ने मेहरू का मरकजी किरदार अदा किया है। ड्रामे में दिखाया गया है कि कम उम्री में बेवा होने वाली मेहरू को पार्क में मिलने वाले नौजवान माहिर से इश्क हो जाता है।
दोनों निकाह करते हैं और फिर इस रिश्ते को मनवाने के लिए दोनों को कठिन मराहिल से गुजरना पड़ता है। इब्तिदा में माहिर के दिल में लालच भी आता है और वो मेहरू को धोखा देने की कोशिश भी करता है, लेकिन मेहरू अपनी मोहब्बत और इखलाक से माहिर और उसके मुतालिकीन का दिल जीतने में कामयाब हो जाती है। ड्रामे की आखिरी किस्त में दिखाया गया है कि माहिर नरमीन से शादी करने का फैसला करता है, ताहम दोनों का ज़मीर उन्हें इस इकदाम से बाज रहने के लिए मलामत करता है। माहिर शादी के लिए घर से रवाना होता है तो मेहरू सारी हकीकत जानने के बावजूद उसे नहीं रोकती और खुश दिली से अलविदा करती है और ये लम्हा ही टर्निंग पॉइंट साबित होता है। ड्रामा सीरियल संगे माह। संगे माह की कहानी सैड तरीन है, खास तौर पर एंड पर खुदकशी। बारोब हाजी मरजान अपने खानदान के ही नहीं बल्कि अपने इलाके के लोगों के भी बुजुर्ग हैं। हलमंद और हिकमत उनके दो बेटे हैं। सगा बेटा हिकमत वैसे ही आशिक सादिक है जैसे मर्द को होना चाहिए। सौतेला बेटा हलमंद अपने सगे बाप के कत्ल पर इंतकाम के लिए ऐसे ही बेताब है जैसे मर्द को होना चाहिए। मस्तान सिंह अपनी महबूबा की आन बचाते हुए कत्ल कर चुका है और किसी मर्द की तरह इसका एतराफ़ करके अपने हिस्से की सजा काट रहा है। इस सजा के दौरान अपनी मुंह बोली बेटी की इज्जत की हिफाजत में गैरत खाकर एक और कत्ल की कोशिश भी कर चुका है। हाजी मरजान की बीवी अपने पहले शौहर को खुद पर हुक करने के जुर्म में उसे जहर देकर मार चुकी है और हाजी से शादी का हक इस्तेमाल करने में कामयाब है। हलमन इंतकाम की आग में पागल और धोखा खाए हुए हीरो की तरह हाजी को बाप का कातिल समझता है और इस फरेब से निकलने की समझबूझ उसके पास नहीं। तो ये था हमारा आज का काउंटडाउन जो कि सैड ड्रामास पर मबनी था। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। अपना फीडबैक देना बिल्कुल मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज।